दोस्तों नमस्कार, मैं हूं vinita yadav. देश में 2024 से पहले जाते जाते जो कुछ भी 2023 में हो रहा है उसी की पटकथा पर 24 की इमारत बनेगी। जी हाँ, क्योंकि 2024 से पहले अभी 2023 में एक एक घटना मायने रखती है जो कि तय करेगी ना सिर्फ 24 में बल्कि अगले 5 साल में इस देश में क्या होने वाला है। यहीं पर बिहार का रोल इसमें बहुत अहम है। बिहार ऐसा रोल प्ले करने वाला है जो कि बहुत मैटर करेगा। लेकिन अभी तक लोग ये सोच रहे हैं कि बिहार वही करेगा जैसा दिख रहा है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि ऐसा हो। यहाँ पर तस्वीर कुछ और हो सकती है। सब जानते हैं कि नीतीश कुमार किस तरह से कभी भी अपना दल बदल लेते हैं, तो क्या नीतीश कुमार एनडीए में जाने वाले हैं? लगातार ये खबर जैसे ही टीवी चैनल वालों को मिलती है तो उन्होंने खबर चलानी शुरू कर दी है कि नीतीश कुमार एनडीए में जा सकते हैं, वो दिल्ली आ गए हैं। पहले मैं आपको बता दूं कि उनके दिल्ली आने की वजह उनकी राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक है, जो कि अक्सर ज़्यादातर लोगों को मालूम भी होगा, क्योंकि राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक 29 तारीख को है दिल्ली में, उसी के लिए वो यहाँ पर पहुंचे हैं। लेकिन उससे पहले बहुत कुछ ऐसा बिहार में घटा है जिसकी चर्चा जोरों पर चल रही है। उनके जो पार्टी अध्यक्ष हैं ललन सिंह, उनको लेकर के चर्चाएं काफ़ी ज़्यादा गर्म है, क्योंकि ललन सिंह को लेकर के चर्चा ये चल रही है कि किस तरह से ललन सिंह जो है उनको उनके पार्टी पद से हटाया जा सकता है। हटाने की बात सामने क्यों आ रही है, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है, क्योंकि अगर ललन सिंह को हटाया जाता है तो यूं ही तो हटा नहीं दिया जाएगा, कुछ तो ऐसा अंदर पक रहा है जो कि नीतीश कुमार को रास नहीं आ रहा। नीतीश कुमार क्यों इस तरह से परेशान हो उठे हैं, क्यों ललन सिंह के खिलाफ इस तरह की खबरें सामने आ रही हैं? अगर नीतीश कुमार की ज़बानी बयानों की बात की जाए जो कि टीवी चैनल्स पर अक्सर दिख जाते हैं बाइट के तौर पर, तो उन पर आप मत जाइएगा, क्योंकि नीतीश कुमार कभी भी ये किसी को नहीं बताते हैं कि वो क्या करने जा रहे हैं, उनके जहन में क्या चल रहा है। अगर वो सीधे हाथ होगा तो वो उल्टा बता देंगे, तो इसलिए उस रास्ते पे तो कतई मत जाइए, क्योंकि नीतीश कुमार के मूड का किसी को अंदाज़ा आज तक नहीं हो पाया। भले ही आरजेडी उनकी साथी बनी हुई है, लेकिन आरजेडी भी ये अच्छे से जानती है कि नीतीश कुमार रात को क्या बात करेंगे और सुबह क्या कॉल आ जाएगा और कैसे मामला पलट जाएगा, इसकी गारंटी कोई नहीं ले सकता है। अब बड़ी बात यहाँ पर यह है कि आखिरकार ऐसा क्या हुआ है कि नीतीश कुमार इस तरह की स्थिति में आ गए हैं कि उन्हें अपने पार्टी अध्यक्ष को हटाने की बात सामने आ रही है। ललन सिंह की पिछले कुछ वक्त से लगातार करीबियां दिखाई दे रही हैं जो कि आरजेडी के साथ में, क्योंकि यहाँ पर राज्य के अंदर ये चर्चा बहुत जोरों पर हो रही है कि पार्टी में जब से इन दोनों पार्टियों के बीच का गठबंधन हुआ है तब से यहाँ पर तस्वीर कुछ और दिखने लगी है। ललन सिंह जो है वो नीतीश कुमार के डिसीजंस पर भी भारी पड़ रहे हैं। अंदर ही अंदर आरजेडी के साथ करीबियाँ ज़्यादा बढ़ रही हैं और ललन सिंह ने ही ये आइडिया दिया है कि नीतीश कुमार जो है वो प्रधानमंत्री बन जाए। लालू यादव भी जो प्रधानमंत्री बनने की पैरवी नीतीश कुमार के लिए कर रहे थे वो उसी की एक कड़ी थी। लालू यादव ने भी जिस तरह से उनके चेहरे को आगे रखने की बात की थी वो इसी वजह से कही थी, क्योंकि ललन सिंह ने कहीं ना कहीं ये बात समझा दी नीतीश कुमार को भी और लालू यादव को भी कि भाई नीतीश कुमार जो है वो प्रधानमंत्री बनकर दिल्ली चले जाएंगे तो फिर राज्य यहाँ पर कौन देखेगा। यहाँ पर राज्य की कमान जो है वो तेजस्वी के हाथ में दी जाए। तेजस्वी को मुख्यमंत्री बनाने की काफ़ी हद तक तैयारियां, समझना, अंदर चर्चाएं काफ़ी हद तक पूरी हो गई, लेकिन अभी इस वक्त में सबकी नज़र टिकी हुई है 29 तारीख पर। नीतीश कुमार 29 तारीख को क्या फैसला लेते हैं अपनी राष्ट्रीय कार्यकारिणी में, ये अपने आप में एक बहुत अहम बात है। दरअसल यहाँ पर नीतीश कुमार ये देख रहे हैं कि जब तक उनको कोई और बड़ा पद ना मिले वो अपना मुख्यमंत्री का पद ना छोड़ें। हालांकि काफ़ी हद तक वो तैयार हो गए थे पूरी स्थितियों को देखते हुए, लेकिन जब उन्हें भनक मिली कि ललन सिंह पार्टी में कुछ और ही खिचड़ी पका रहे हैं, उसके बाद नीतीश कुमार ने एक अलग तरह का यू टर्न ले लिया है। अभी उनके तेवर सख्त हैं ललन सिंह को लेकर। इसी के चलते जेडीयू में अच्छी खासी उथल पुथल मची हुई है। अगर जेडीयू में ये जो उथल पुथल मची है इसका फायदा bjp ने ले लिया तो आप मानकर चलिए कि गठबंधन में एक बहुत अहम मोहरा कम हो जाएगा। और ये वो मोहरा है जो धीरे धीरे अपनी शतरंज की चाल के सहारे सीधा राजा की जगह पर जाकर बैठना चाह रहा था, लेकिन इस वक्त उसे समझ में आ रहा है कि आसान नहीं है इतनी चाल, तो वो अपनी मौजूदा स्थिति को अपने हाथ से खोना नहीं चाहता है। इसके चलते नीतीश कुमार और आरजेडी के बीच में भी अंदर बहुत कुछ इस वक्त घट रहा है। ये जो कुछ घट रहा है उसको लेकर तमाम तरह की खबरें सामने आ रही हैं। ये खबरें आप देखिए जरा। पार्टी में जो कुछ भी हो रहा है उसकी भनक सिर्फ पार्टी को नहीं बल्कि बाहर भी बहुत लोगों को पड़ चुकी है। दूसरे बाकी के जो दल हैं वो तो सीधे सीधे ये कह रहे हैं कि नीतीश जो है वो घुट घुट कर जी रहे हैं और प्रधानमंत्री बनने का सपना देख रहे हैं। इस तरह की तमाम बातें सामने आ रही है। उपेंद्र कुशवाहा भी उनमें से एक है। वो लगातार ये बात अब सामने रख रहे हैं और इस पूरे मामले को तेजी से हवा दे रहे हैं। नीतीश कुमार यहाँ पर मुख्यमंत्री का पद कितना छोड़ने को तैयार होंगे और प्रधानमंत्री पद तक जाने के लिए उनकी ये जो लालसा है वो कितनी ज़्यादा मजबूत है, ये इससे तय हो जाएगा जो 29 तारीख को वो अपनी बैठक में फैसला लेंगे। क्योंकि अगर उन्होंने ललन सिंह को हटा दिया और खुद राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद उन्होंने अपनी पार्टी का खुद से देखना शुरू किया तो पार्टी के तमाम फैसले वो लेंगे, क्योंकि ललन सिंह अभी तक अंदर ही अंदर कई फैसले ऐसे थे जो नीतीश कुमार को नहीं समझ आ रहा था और वो फैसले ले रहे थे। नीतीश कुमार दूर की चाल चलते हैं, इसलिए उन्होंने सबसे पहले ललन सिंह को ठिकाने लगाने की तैयारी कर ली है। अगर उन्होंने वाकई में उन्हें ठिकाने लगा दिया तो उसके बाद नीतीश कुमार की अगली चाल क्या होगी, ना वो आरजेडी समझ पाएगी और ना ही वो bjp समझ पाएगी। ऐसे में नीतीश कुमार की चाल हमेशा की तरह फुल ऑफ सस्पेंस दिखाई दे रही है इस वक्त। लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है कि नीतीश कुमार, लालू यादव और tejashwi yadav कुछ दिन पहले इस बात पर अपनी रजामंदी बना चुके थे, तय हो चुका था ये सब कुछ। भले ही ये ललन सिंह की राय पर हुआ था, लेकिन ये तय हुआ था कि तेजस्वी अब मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं और नीतीश कुमार प्रधानमंत्री की तैयारी में लगे हैं। ये तस्वीर सामने आने लगी थी। पहले उन कुछ बयानों को देखिए जो नीतीश कुमार ने मीडिया को दिए हैं। यहाँ एक दो बाइट आ जाएंगे इस मामले से रिलेटेड।
हम लोगों का रिश्ता, हम लोगों का संबंध हमारा बहुत ज्यादा रहा है।
अरे पीटीआई नीचे रखिए।
जब हम एमपी रहे तब से, और जब उनकी सरकार बनी 100 साल हमको उन्होंने 3 विभाग की जिम्मेवारी दी थी और कितना मानते थे, और फिर हमको यहाँ का मुख्यमंत्री बनाने में, तो इसलिए उनका तो जो मेरे प्रति एक उसको कहिए कि प्रेम था, हमको बहुत मानते थे, और उनके प्रति मेरा बिल्कुल जो एक कहिए कि उनके प्रति आदर का भाव है, वो सब जीवन भर रहेगा मेरा, समझ गए ना, जब तक हम हैं।
अरे कैसे करें? अरे ना हबीब भैया थोड़ा पीछे कीजिए ना आप। नदीम भैया, अरे आप ही का हाथ आ रहा है।
ना सिर्फ इतना बल्कि उपेंद्र कुशवाहा ने तो ये तक कह दिया है कि नीतीश कुमार और लालू दोनों को ही ललन सिंह ने बर्बाद कर दिया है और वो दोनों का आपस में विलय कराने जा रहे थे, यानी कि जेडीयू जो है वो आरजेडी में विलय होने जा रही थी। इस तरह की स्थितियां सामने आने लगी, यानी कि कुल मिलाकर के आरजेडी और जेडीयू के बीच में कौन फैसले ले रहा है इस वक्त कुल मिलाकर ये तो तय नहीं नजर आ रहा, क्योंकि बहुत कुछ खिचड़ी इस वक्त बिहार में पक रही है। ऐसे में bjp के लिए एक बहुत सुनहरा मौका है ये, जिसमें वो किसी भी तरह से नीतीश को अपनी तरफ लाने की पूरी कोशिश करेगी। लेकिन नीतीश को जिस तरह से आरजेडी ने लगातार पिछले कुछ समय से पूरी तवज्जो दे रखी है, उसके बाद नीतीश कुमार के पास भी ऑप्शन नहीं बचता है कि वो आरजेडी का दामन छोड़ करके कहीं और जाए। ऐसे में आरजेडी के साथ मुख्यमंत्री बने रहना ये उनकी पहली पसंद चल रही है, जिसमें कोई बदलाव दिखाई नहीं देता है। हालांकि एनडीए के पास जाने वाली जो बात इस वक्त चर्चा में शुरू की गई है उसमें अभी बहुत दम नहीं दिखाई दे रहा है। आइए बात करते हैं इसी खास मुद्दे पर वरिष्ठ पत्रकार से और समझते हैं कि बिहार की राजनीति 2024 का गेम बनाएगी या फिर बिगाड़ेगी।
अभिलाष सर, ये जो बिहार में उथल पुथल हो रही है और नीतीश कुमार दिल्ली पहुंच गए हैं, खबर चल रही है टीवी चैनल्स पर कि वो दिल्ली पहुंच गए हैं, ऐसा लग रहा है जैसे एनडीए में ही शामिल होने पहुंचे हैं। बड़ा सवाल ये है कि क्या वाकई में यहाँ पर ये तमाम जो उथल पुथल है ये कोई 2024 का प्लान खराब कर रही है या आज ही मुख्यमंत्री का बदलाव कर रही है कुछ?
देखिए, पहली चीज तो ये है कि छोटी इंडिया अलायंस के किसी भी धड़े में कुछ भी होता है तो जो गोदी मीडिया है, मेन स्ट्रीम मीडिया है, वो कोई ना कोई ऐसा एंगल निकालते हैं जैसे कि बहुत बड़ा बीभत्स कांड हो रहा है। एक्चुअली है क्या, 28 तारीख को वहां पर राष्ट्रीय पदाधिकारियों की दिल्ली में बैठक है। अच्छा, 28 तक तो ललन सिंह अध्यक्ष ही हैं। <clears throat> उसके बाद 29 को वहां पर राष्ट्रीय परिषद की बैठक है और कार्यकारिणी की बैठक है। तो जो 28 को राष्ट्रीय पदाधिकारियों की बैठक तक, ये चूंकि उन्हीं के हस्ताक्षर से बुलाई गई है ललन सिंह के, तो 28 तक तो वो अध्यक्ष हैं। 29 को अगर कोई भी निर्णय इसमें होता है, जेडीयू का जो संविधान है उसमें राष्ट्रीय परिषद के बिना नहीं होता है, तो राष्ट्रीय परिषद की बैठक इन्होंने 29 को बुलाई है। अच्छा, राष्ट्रीय परिषद की बैठक बुलाने का मतलब कुछ और भी होता है कि कुछ एक नया स्वरूप आए या कुछ, क्योंकि राष्ट्रीय परिषद की बैठक लगभग 200 लोग हैं उसमें, और इतना साधारण तौर पे उसको नहीं बुलाते हैं, लेकिन अब उन्होंने बुलाया है तो जाहिर सी है कि कोई एक नई खबर होगी या नई चीजें होंगी। लेकिन इसका केवल एक मतलब नहीं है कि वो एनडीए में शामिल होने चले जा रहे हैं। ये ठीक है, सुशील मोदी जैसे लोग बोलते हैं, चूंकि वो प्रवक्ता तो है नहीं, वो बोल देते हैं कि मतलब ये शामिल होने जा रहे हैं एनडीए में, लेकिन ऐसा कुछ नहीं। और ललन सिंह, देखिए रही बात ललन, देखिए ललन सिंह का 2 साल विनीता जी पूरा हो चुका है, तो जिनका 2 साल पूरा हो गया है,
सर, आप साल पूरे होने की बात कह रहे हैं, लेकिन यहाँ पे तो खबर यह आ रही है सामने कि ललन सिंह जो है वो बेसिकली tejashwi yadav को मुख्यमंत्री बनाने की बात और नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री का दावेदारी की बात कह करके चीजों को आगे प्रोसीड कर रहे थे, और अब अचानक से ये बात उल्टी पड़ने लगी है ललन सिंह के ऊपर, क्योंकि उनकी नजदीकी आरजेडी को लेकर के काफी बढ़ रही थी।
देखिए आरजेडी में नजदीकी कोई बड़ी बात नहीं है। मैं आपको एक हंसी की बात बताऊं, राबड़ी देवी ने एक बार कहा था ललन सिंह के लिए और नीतीश कुमार के लिए, मतलब थोड़ा अभद्र है लेकिन राबड़ी जी के मुंह से अच्छा लगता है कि गांव गांव की हैं, कि दोनों एक दूसरे के बहनोई हैं, साले बहनोई हैं। आपको याद होगा इस ढंग का वक्तव्य कहा था। और इस समय ललन सिंह आरजेडी में है या इस समय ललन सिंह जेडीयू में है, इससे बहुत भारी फर्क नहीं पड़ने वाला है, वो कहीं पर भी है। लेकिन तेजस्वी को सीएम बनना होगा तो वो बात करेंगे नीतीश कुमार से। चुपचाप क्यों? नीतीश कुमार के पास 45 विधायक हैं, कुछ तो कुछ उनके पास ही है ना। तो ये तोड़ फोड़ की बातें, ये सारी चीजें, मुझे लगता है कि अभी नीतीश और इनके तेजस्वी के बीच का एक विवाद दिखाया जा रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। हालांकि ललन सिंह को ललन सिंह जब बिहार के जेडीयू के अध्यक्ष थे तब उन्होंने उनके खिलाफ जो है कुछ बात कही थी इन्होंने नीतीश कुमार के खिलाफ। नीतीश कुमार के खिलाफ एक दो बार वो बोल भी चुके हैं, बल्कि जेडीयू में इनको एक बार लोकसभा का से निष्कासित करने की मांग भी की गई थी। ऐसी बहुत सी चीजें हुई। ललन सिंह विवादास्पद व्यक्ति तो रहे, लेकिन अभी जो मैं आपको बताऊं, मेरी एक निजी बात हुई है उनसे पहले, यहाँ जब इंडिया अलायंस की बैठक थी तो काफी देर थे मेरे साथ में, तो उनका जो विचारधारा थी उससे, हालांकि राजनीतिक बड़े घाघ होते हैं, बड़ा कुछ झलक नहीं रहा था, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि हमको 28 की शाम तक वेट करना पड़ेगा, बल्कि 29 तक वेट करना पड़ेगा। लेकिन एनडीए में नीतीश कुमार के शामिल होने से का कोई मतलब है नहीं। मुझे लगता है उनको सीएम से ज्यादा कुछ अभी मिलना नहीं है, और सीएम वो ऑलरेडी हैं। अगर उनको राष्ट्रीय राजनीति में जाना है, इंडिया अलायंस जीते या हारे, वो राष्ट्रीय राजनीति में जा ही सकते हैं। लेकिन उनको कोई ऐसा ऑफर मिला है क्या है, अभी बहुत सारे ऐसे कोई प्रमाण आए नहीं हैं। और बैठकें दिल्ली में होती हैं इन लोगों की, राष्ट्रीय कार्यकारिणी की या राष्ट्रीय परिषद की, तो वो बैठक है। हाँ, एक नाम चल रहा है रामनाथ ठाकुर साहब का। देखिए, नीतीश कुमार ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने इंडिया अलायंस का गठन भी किया, प्लस ओबीसी की जनगणना का, जाति जनगणना उन्होंने बिहार में सामने रखी, और उसमें ओबीसी को लेकर rahul gandhi भी चिल्ला रहे हैं, नीतीश कुमार भी बोल रहे हैं, और सारे लोग देख दबाव डाल रहे हैं नरेंद्र मोदी पर। तो अब चूंकि ललन सिंह ठाकुर हैं, राजपूत हैं, तो वो ये चाहेंगे कि एक ऐसा व्यक्ति बने जो ओबीसी का है, तो रामनाथ ठाकुर का नाम भी आ रहा है। लेकिन इसके लिए हम लोगों को 29 तारीख तक रुकना पड़ेगा एनडीए में जाने का। एक चीज और भी है जो मैं आपको बोलना चाहता हूँ, इंपॉर्टेंट चीज है। देखिए, लगभग 20 नहीं तो 16-17 सीटें में नीतीश कुमार लड़ेंगे लोकसभा का चुनाव। ऐसा होता है चुनाव आयोग के हिसाब से कि जो राष्ट्रीय अध्यक्ष होता है पार्टियों का, उसके पास एक अथॉरिटी होती है कि वो सिंबल अलॉट करता है। तो क्या नीतीश कुमार या ललन सिंह में कोई ऐसा विवाद हुआ है किसी 2-3 कैंडिडेट को लेकर कि ललन सिंह जो कि राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, अब ललन सिंह को चुनाव आयोग की तरफ से अधिकृत है कि वो किसी भी जो 17-18 प्रत्याशी लड़ेंगे वो उन पे तय करें और उनको सिंबल दें, बी फॉर्म दें, सी फॉर्म दें।
अब क्या उन 2-3 कैंडिडेट पर कोई विवाद हुआ है नीतीश कुमार पे, और नीतीश चाहते हैं कि ये ना राष्ट्रीय अध्यक्ष बने, शायद वो राष्ट्रीय अध्यक्ष बने या रामनाथ ठाकुर बने, जो भी बने, तो शायद एक कारण ये भी होगा।
सर सवाल तो दो तरह के सामने आ रहे थे, मैं आपसे दोनों सवाल पूछ रही हूँ। एक तो ये सवाल आने लगा था ये ललन सिंह इस तरह से काम कर रहे थे कि जेडीयू का आरजेडी में विलय करा दें। दूसरी बात ये सामने आ रही थी, आप राहुल, मतलब ये सवाल मेरा आपसे ये है कि आप rahul gandhi और गांधी परिवार के मतलब ठीक ठाक करीबी हैं, आप जानते हैं कई चीजें। rahul gandhi की नीतीश कुमार के साथ जो लंबी चौड़ी बातचीत हुई और जो टीवी चैनल्स पर भी छाई रही, तो यहाँ पर भी क्या ये तमाम तरह की उठापटक से रिलेटेड रही है ये बातचीत?
देखिए, इनकी rahul gandhi की जो एक खूबसूरत आदत है वो ये है कि जब भी कोई चीज होती है, इस समय तो उनकी छवि बड़ी अच्छी है, एक संत की तरह है, महात्मा गांधी की तरह है, मैं एक पत्रकार की तरह ये बात कह रहा हूँ। तो वो जैसे ही sharad pawar से अलग हुए, देखिए मैं rahul gandhi का पहले हिस्सा डिस्कस कर लेता हूँ। जैसे ही sharad pawar से अजीत पवार अलग हो गए और sharad pawar घर में अकेले थे उस सेटबैक को लेकर, उस समय फ्लाइट पकड़कर दिल्ली से बंबई चले गए और जाके rahul gandhi वहां बैठे उनके घर में sharad pawar के। तो इतनी सदाशयता जो है rahul gandhi के, अभी देखिए rahul gandhi के अंदर एक और अच्छी चीज समझ में आई अभी आपके सामने कि वो दानिश अली को जैसे ही रमेश बिधूड़ी ने कुछ अपशब्द बोले, गाली गलौज किया, वो घर में बैठे थे तो कोई और नहीं गया था उनके घर में, ये rahul gandhi सबसे पहले दानिश अली के घर में गए। तो ऐसा बहुत सारी चीजें होती हैं जो rahul gandhi हमेशा सदाशयता दिखाते हैं। तो अगर इस ढंग का कोई विवाद हुआ होगा तो rahul gandhi ने, देखिए अगर हुआ होगा और rahul gandhi ने उस विषय पे, लेकिन जहां तक मुझे खबरें हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है कि वह छोड़ने जा रहे हैं इंडिया अलायंस और एनडीए में जा रहे हैं। अभी बहुत सारी चीजें बाकी हैं। अगर mamata बनर्जी ने एक नाम घोषित कर दिया है खड़गे जी का, देखिए एक यहीं पर देख लीजिए एक बार कि कितने बार, कितने 20 साल से तो वो सीएम बने हुए हैं, रेल मंत्री बने, जाने क्या क्या बने। अब वो सीएम बनने के लिए एनडीए में थोड़ी ना जाएंगे, एनडीए में सीएम बन चुके, अब उन्हें जो कुछ भी बनना है वो पीएम बनना है या उपराष्ट्रपति बनना है या राष्ट्रपति बनना है। इन तीन पदों के अलावा नीतीश कुमार को और कुछ नहीं बनना है। तो उनकी अगर rahul gandhi से इस संदर्भ में बात हुई होगी, जहां तक मुझे पता है बात तो हुई है, लेकिन क्या बात हुई है ये कि उनको बड़े तीन पदों में एक पद उनके लिए है ही, क्योंकि इंडिया अलायंस का की स्थापना नीतीश कुमार ने की है और नीतीश कुमार अपने राजनीतिक जीवन के ये जो उपसंहार का काल है, जो अंतिम काल है, उसमें वो ऐसे निर्णय नहीं करने वाले हैं जो उन्हें एकदम एनडीए में जाके क्या होगा, एनडीए में जाके वो राजीव प्रताप रूडी बन जाएंगे, एनडीए में जाके वो रविशंकर प्रसाद बन जाएंगे, एनडीए में जाकर अब उनके लिए, क्योंकि नरेंद्र मोदी का जो स्टाइल है काम करने का कि एक बार हमारे खिलाफ जो गया तो उसको वो मट्टी में मिला मिला के ही मानते हैं। तो जब तक वो हैं तो rahul gandhi की चर्चा उनसे इसी संदर्भ में जो हुई होगी और उसमें उनको एक एश्योरेंस मिला होगा कि आप इंडिया अलायंस के स्थापित हैं, स्थापना करने वाले, आप इसमें रहिए। आप और खड़गे का नाम जो mamata बनर्जी ने प्रस्तावित किया है, खड़गे ने उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोल दिया था कि ऐसा कुछ नहीं है, mamata जी ने बोल दिया है, लेकिन सब जीत के आएंगे और तब सांसद लोग एक सांसद संसदीय दल का नेता चुनेंगे। तो इस विषय में भी बड़ी स्पष्ट बात हुई होगी, क्योंकि rahul gandhi को, प्रियंका गांधी को और किसी को प्रधानमंत्री बनना नहीं है, इसलिए मेरे ख्याल से उनसे जो rahul gandhi से बात हुई है वो यही बात हुई कि आपके नेतृत्व में सब शुरू हुआ है और आपके नेतृत्व में ही सब रहेगा। मुझे लगता है,
तो अगर उनका नेतृत्व में रहेगा और इतनी रजामंदी हो गई है सबके बीच में सर, तो क्या मुख्यमंत्री के तौर पर tejashwi yadav का नाम अब आगे हो, इस तरह की चर्चाओं को भी आप मतलब इसमें कुछ कंफर्मेशन देख रहे हैं, कुछ ठोस बात देख रहे हैं?
देखिए, ये tejashwi yadav को भी पता है, ये rahul gandhi को भी पता है, ये नीतीश कुमार को भी पता है, ये पूरे देश के पत्रकारों को, राजनीतिकों को, सबको पता है कि अगला मुख्यमंत्री बिहार के tejashwi yadav हैं। अब tejashwi yadav जो देखिए परिस्थितियां सामने है ना, tejashwi yadav और घर बैठे थे, इनके यहाँ एक इफ्तार हुआ था, हमको आपको याद है, और उस इफ्तार में जब आरसीपी सिंह ने इन्हें धोखा दिया था नीतीश कुमार ने, तो मुख्यमंत्री रहते हुए सीधे गए और उस समय लालू जी के इफ्तार में जाके बैठे और वहां से बड़ा ताजुब हुआ था लोगों को कि लालू जी के, राबड़ी देवी के इफ्तार में गए और वहां जाकर उनकी जो भी बात हुई और अगले उसमें वो एनडीए छोड़कर इनके साथ शामिल हो गए और उन्होंने खुद मुख्यमंत्री बने और उनको उप मुख्यमंत्री बनाया। इतनी जल्दी मुझे लगता है tejashwi yadav को इतनी जल्दी बिल्कुल नहीं है मुख्यमंत्री बनने की। अब मेरे ख्याल से वो मीडिया वाले जो चला रहे हैं ये एंगल तो हो भी नहीं सकता, बिल्कुल नहीं हो सकता है, क्योंकि वो मुख्यमंत्री हैं ही हैं अगले, सिर्फ इतने काम के लिए। देखिए, अगर ये 45 में से कुछ विधायक लेके चले भी, इतना घटिया काम बिहार की राजनीति में अब नहीं होने जा रहा है, जिसकी ये लोग सूचना बोलते हैं कि नीतीश कुमार से कुछ टूट जाएंगे और Tejashwi Yadav is a sober person. मैं जो मिला हूं तेजस्वी को, जानता हूं कि tejashwi yadav इतने घटिया स्तर पर नहीं उतरेंगे कि। और तेजस्वी की एक बात आपको बताएं कि वे बुजुर्गों का बड़ा सम्मान भी करते हैं, ये उनकी एक बड़ी विशेषता है, और इमोशनल भी हैं वो। तो मेरे ख्याल से वो ये
सर, तेजस्वी के यहाँ मुख्यमंत्री की बातें जो हैं वो बहुत ज्यादा हवा हवाई इसलिए नहीं लगती हैं क्योंकि नीतीश कुमार ने खुद भी ये कहा था कि वो उपनेता और राष्ट्रीय जनता दल के मतलब नेता tejashwi yadav जो है वो 2024 में विधानसभा चुनाव के लिए 7 दलों के गठबंधन के मुख्य सीएम के तौर पर चेहरा उन्हीं का होगा, तेजस्वी का। और जो उत्तराधिकारी की बात भी आई थी कि भाई नीतीश ने एक तरह से अपने उत्तराधिकारी का जो ऐलान कर दिया है वो tejashwi yadav को लेकर चल रहे हैं। और tejashwi yadav को लेकर ये बातें भी सामने आ रही हैं कि तमाम और बाकी पार्टियों के भी वो नेता जो कि कहीं लालू यादव के साथ बहुत एक कसाव में रहते थे, उन्हें उतना पसंद नहीं भी करते थे, वो tejashwi yadav को ज्यादा पसंद करते हैं। बड़े बुजुर्गों की भी बात वहां पे करें तो tejashwi yadav ने एक तरह की इमेज क्रिएट की है, दबंग वाली जो इमेज थी, माहौल खराब करने वाली जो इमेज थोड़ी बहुत भी जिस तरह से एक पार्टी परसेप्शन पे रह जाती है, उसको भी उसने काफी बदला है। तो यहाँ पर tejashwi yadav के मुख्यमंत्री बनने वाली ये जो चर्चाएं उठ रही हैं, इसमें आपको लगता है कि 29 तारीख को नीतीश इसमें भी अपनी पार्टी में कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं?
जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। इसमें देखिए ये ऑलरेडी वो कह चुके हैं और वो ये चाहते भी हैं कि नीतीश ये tejashwi yadav और अगले मुख्यमंत्री बने, लेकिन 29 तारीख को देखिए 29 तारीख को फैसला tejashwi yadav के मुख्यमंत्री तो काल का नहीं होगा, उस पद का नहीं होगा। 29 तारीख को राष्ट्रीय परिषद की बैठक है। राष्ट्रीय परिषद जो है जेडीयू के आंतरिक निर्णयों को लेते हैं, उसमें 200 सदस्य हैं विनीता जी।
जी
अब वो 200 सदस्य बैठ के निर्णय लेंगे, वो आरजेडी के लिए नहीं लेंगे, वो अपने लिए लेंगे, अपने दल के लिए लेंगे, जनता दल यूनाइटेड के लिए। और जब जनता दल यूनाइटेड में एक हो सकता है ये निर्णय लें कि भाई हम लोग जो हैं अब नीतीश कुमार हैं, अब एक जयप्रकाश नारायण की भूमिका में आए, बिहार से ही क्रांति शुरू होती, बिहार से इंडिया अलायंस शुरू हुआ है, और अब जाके राष्ट्रीय चीजों का नेतृत्व करें, 3-4 महीने बाकी हैं और तब तक इनको मुख्यमंत्री बना दें tejashwi yadav को। यूं भी 2025 चुनाव होना है, तो 2025 में यूं भी उन्हें बनना ही बनना है। तो जहां तक मेरा है कि बहुत अच्छी तरीके से मैं कंफर्म हूं कि सिर्फ tejashwi yadav अपने को मुख्यमंत्री बनाने के लिए कुछ भी ऐसा नहीं करेंगे जिससे उनके नीतीश चाचा जो है उनको हर्ट हो या उनके दल में तोड़फोड़ करने की, ये बिल्कुल उनकी कोई, उनके बाद राजनीति के लिए अभी 40-50 साल पड़े हैं और वो कई बार बनेंगे मुख्यमंत्री वहां के। तो नीतीश आरजेडी की तरफ से कोई ऐसा कार्यक्रम नहीं होने वाला है। और मेरे ख्याल से ललन सिंह जो है ललन सिंह की तरफ से थोड़ी सी बात ये हो सकती है कि ललन, देखिए मैं आपको फिर बोल रहा हूं, अंत में शायद ये निकल के आएगा कि ललन सिंह कुछ 2-3 सीटों पर अड़ रहे थे कि हम इनको टिकट देंगे और नीतीश कुमार उनको टिकट नहीं देना चाहते थे लोकसभा का। तो एक वो अच्छा, चूंकि अधिकार सब उनके पास है, इनके पास ललन सिंह के राष्ट्रीय अध्यक्ष। एक चीज और भी है, ललन सिंह इस्तीफा लेके गए, कहाँ गए? ललन सिंह इस्तीफा लेके गए नीतीश कुमार के पास, तो नीतीश कुमार को इस्तीफा लेने का हक ही नहीं है, वो क्या है? नीतीश कुमार इस्तीफा नहीं ले सकते हैं। जो जेडीयू का जो संविधान है उसके कारण वहां पर जो प्रधान महासचिव, कई महासचिवों में जो चीफ है उसको आप, ऐसा ही उसमें भी है, इंटेक में भी नियम है कि जो प्रधान महासचिव है उसको ही आप इस्तीफा दे सकते हैं। प्रधान महासचिव का विनीता जी अभी आज वक्तव्य आया कि मुझे कोई इस्तीफा ही नहीं मिला ललन सिंह का।
तो मतलब जेडीयू के अंदर बड़ा खेल हो रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि ललन सिंह और नीतीश कुमार के बीच की खेल हो रहा है।
तो ये बिल्कुल, हाँ
लेकिन इसी के बीच में जो बड़ी अटकलें सामने आई थी कि tejashwi yadav जो है वो मुख्यमंत्री जल्द बन सकती हैं, ये तमाम चीजें इन्हीं सारी पूरी कहानी की एक कड़ी रही है। लेकिन कुल मिलाकर के अभी तस्वीर क्या साफ होगी ये भी अपने आप में बड़ा सवाल है। और अगर नीतीश कुमार यहाँ पर गठबंधन के साथ रहते हैं और अपने जेडीयू के आंतरिक मामलों को सुलझा लेते हैं तो फिर 2024 में वो एक अहम रोल प्ले कर सकेंगे। और ये रोल इस तरह का होगा जो कि कूटनीतिक दिमाग का होता है, जैसे कि एक छोटी पार्टी और कम सीटों के बावजूद भी वो हमेशा सत्ता में बने रहते हैं और अपनी अहमियत को एहसास दिलाए रहते हैं तमाम दलों को। वहां पर नीतीश कुमार एक बड़ा रोल मेंटली गेम कर पाएंगे, जिसमें कोई दो राय नहीं है कि वो गठबंधन को इसका बड़ा फायदा होगा। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है और किसी भी तरह से जो अटकलें लग रही है कि एनडीए की तरफ जा सकती है, जो कि अभी पॉसिबिलिटी दिखाई भी नहीं दे रही है, तो ऐसी सिचुएशन में इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि bjp बहुत जल्दी खुश हो रही है इस आंतरिक मामले को देखते हुए। और इसमें भी कोई दो राय नहीं कि 2024 से पहले ना जाने कितनी पॉलिटिकल पार्टियों के आंतरिक मामले सामने आने लग जाएंगे।
देखिए मैं
सर, समय हो रहा है
एक बात मैं कहना चाहता हूं, आपसे पूछना चाहता हूं कि नीतीश कुमार एनडीए में क्यों जाएंगे, क्या बनने जाएंगे, क्या करने जाएंगे?
अब ऑफ कोर्स सर ये सारे सवाल हैं जो कि सबके जहन,
आप नीतीश कुमार क्या बनने जाएंगे एनडीए में?
हाँ, ये सवाल है सबके जहन में है कि वहां अगर वो जाते हैं तो उनको प्रधानमंत्री पद तो नहीं मिलेगा, जाहिर सी बात है।
जी हाँ।
यही बात मैंने अपने शो की शुरुआत में कर दी थी। लेकिन अब सवाल इसी सवाल के साथ कि अगर नीतीश कुमार अब अपनी जिम्मेदारियों से पॉलिटिकल अपनी इस जेडीयू पार्टी को लेकर के अपनी जिम्मेदारियों से एक कदम आगे बढ़ा रहे हैं, तो ये यहाँ पर bjp के लिए एक बड़ी बुरी खबर हो सकती है, जिसमें अभी भी वो एक अपॉर्चुनिटी तलाश करने की कोशिश कर रही है। Thank you so much for joining sir.
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें Facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ News Nasha.